स्वागत है आप सभी का आजाद IAS Academy के ओनलेन बैच के वीडियो टारगेट प्रोग्राम पे ये प्रीकम मेंस बैच का वीडियो टारगेट है तो जो छाथ हमारे साथ व्योस्थित क्रम पे घर बैठे आजाद IAS Academy के द्वारा ब्योस्थित क्रम पे अपने ओनलेन बैच के छात्रों के लिए प्रारण किया गया था उसके पाँचवे सब्ताह पे हम लोग आ चुके है और आप सभी निश्चित तोर पे पाँचवे सब्ताह पे बहुत व्योस्थित क्रम से पिछले चाथ सब्ताहों को आपने किया होगा और भुगोल विश्यवस्थित को चुकी हमने प्रारम किया था तो भुगोल विश्यवस्थित को अबाद जो है आगे कंटिनिवस भी रखेंगे हम लोग तो यह आपका टारगेट वीक टारगेट वीक फाइव है तो अभी इसमें भुगोली करेंगे जो इंडियन जोग्रोफी की विश्यवस्थित है उसे मैं आप लोगों को समगरता से करवा रहा था उसी को कंटिनिवस करेंगे और इसके अंतरगत आप जो है आज मेरे साथ कंप्लीट करेंगे इंडियन जोग्रोफी को पूरी समगरता से मतलब पूरी आपकी complete हो जाएगी जो आने वाले आपके वीडियोज है तो अब इसमें आपकी Indian Geography की Class 67 से सुरू करना है आपको तो Indian Geography Geography Class 67 पिछले 66 तक आप सभी बच्चों ने किया था आज जो है इसके आगे का Target में आप लोगों को दे रहा हूं तो 66 करेंगे फिर 67 66 में उद्योग था वो आपने कर लिया होगा और इन सबके Notes भी बना रहे होंगे सभी बच्चे Notes जरूर बनाएंगे दो Notes करम से बनाते हुए अब आप 67 में करेंगे तो यहाँ पर भी जोग्राफी में उद्योग भी सेवस्तों को देखें यह उद्योग आपका जो भोगोलिक आधार पे उद्योगों का विकास हुआ है भोगोलिक आवस्थितियों के आधार पे उद्योगों का विकास हुआ है और क्या कारण था कि वहाँ पर यह उद्योग क्यों विक्सित हुआ क्या कारण है यह चीज़े भी मैं यहाँ पर आवस्तिती और उसके भगोलिक कारण उद्योगों के विकास के यहाँ पर मैंने डिसकस किया है सभी उद्योगों को लिया ऐसा कोई उद्योग नहीं बचा जो मैंने आपर ना लिया हो तो 66 में उद्योग था 67 में भी उद्योग है 68 में भी उद्योग है तो class number 67 68 complete 87 classes थी इसमें इंडियन जोग्रफी की केटेगरी में तो आप इसे complete करेंगे इसके अलावा भी आगे और भी हैं classes तो वो भी पूरी करेंगे ताकि आपका revision भी हो जाए हमने revision classes भी आपकी सारी करवाई है तो 67 फिर आपकी 68 फिर 69 70 class number 71 कोईला से जुड़ी हुई है 68 आपकी उद्योग है 69 भी उद्योग है 60 में 70 में class number 70 में आपकी भारत का उर्जा संसाधन जिसमें कोईला 71 में कोईला भाग दो 72 में petroleum 73 में उर्जा संसाधन 74 में उर्जा संसाधन 76 खनिज 77 खनिज संसाधन 78 धात्वी खनिज विसेवस्त को पढ़ाए गया 79 आधात्वी खनिज को पढ़ाए गया 80 class number 80 में भारत का परिवहन और संचार ये आपको पढ़ाए गया 81 में सडक परिवहान पढ़ाए गया 82 में रेल परिवहान पढ़ाए गया 83 में वायू परिवहान पढ़ाए गया 84 में जल परिवहान पढ़ाए गया 85 में भारत की जंजातियां है ये भी आपको करना है 86 में भारत की जंजातियां है और 87 में भारत का बुगोल सभलता पुरुक समाब अच्छे से कराए गया है तो class number 67 से लेके 87 तक complete करेंगे पूरी classes आपकी इसी के साथ आपकी Indian geography खतम हो जाएगी तो pre-commence batch जो हमारा है जो pre-commence batch है ये जो आपका batch है इस batch में आप लोग Indian geography की विस्सेवस्ट पे आपको अपने application में जाना है application या website में जाना है वहाँ पर आप लोग geography के pre-commence वाले topic पे जाएंगे category पे जाएंगे और वहाँ से Indian geography by रवी प्रकास अजाद इस सब category पे जाएंगे जहाँ पर class number 66 से 67 से 87 तक पूरी complete हो जाएगी और सारे notes आप लोग बना रहे होंगे ये मुझे आशा है जो चात्र में सोनली के batch में भी जुड़े हुए हैं उनके लिए अलग target है जो नहीं जुड़े वो जरूर जुड़ जाएं जल्दी से जल्दी और दोनों के target अलग अलग है इसके अलवा आप लोगों को self study भी करना है तो आप लोगों को मैं बहुत ज़दा material खुद दे रहा हूं तो सभी बच्चे जितने भी online batch के हैं निरंतरता के साथ बने रहें निश्यत तोर पे आप सभी online batch से बड़े इस तर पे लाभानवीत हो रहे हैं घर बैटे समगरता से जुड़े हैं और जो चातर जाद इस academy के online batch से जुड़ना चाहते हैं website के माध्यम से जाएं और बैश से जुड़िए और website निरंतरता के साथ classes कर रहे हैं मेहनत कर रहे हैं आप सभी भी इस मेहनत में हमारे साथ बने रहे हैं और निश्यत तोर पे आपको बहुत ही समगरता से हर वी से वस्तु को हम complete करवा रहे हैं और करवाते जाएंगे ठीक है तो चलिए इसी के साथ यह आपके पांचवे सप्ता का टार्गेट था मिलेंगे अगले नेक्स सप्ता हैं में चट्वे सप्ता हैं में और अराम से करिए निसिंता पूर्वक मैं आपके साथ हूँ सेल्फिश स्टेडी प्रोग्राम भी करिएगा और में इसका भी जो आपका वीडियो टार्गेट हो भी करिएगा चले बहुत बहुत सुक्रिया धन्यवाद